हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप सब बढ़िया होंगे, घर में पढ़ाई कर रहे होंगे। मेरा नाम दीपक मौर्य है, मैं आपको बायोलॉजी पढ़ा रहा हूँ, जैसे कि आप जानते हैं। अभी तक हमने डिस्कस कर लिया है, अपने नॉन कॉर्डेट्स डिस्कस कर लिए थे। आज हम बात करेंगे कॉर्डेट्स तक। कॉर्डेट्स की सारी क्लासेस पढ़ेंगे हम, और साथ ही साथ अगर बात कर लें तो एक नॉन कॉर्डेट का ही पार्ट है hemichordata, उसको भी पढ़ेंगे। तो पेपर पेन लीजिए, तैयार हो जाइए पढ़ने के लिए। चलिए बात करते हैं अपने हम नॉन कॉर्डेट के बारे में। तो ये जो लास्ट नॉन कॉर्डेट बता था, बेसिकली ये क्या हुआ, पहले तो उसको रखा गया था कॉर्डेट के अंदर। क्यों? क्योंकि इसके कुछ फीचर्स जो थे वो रिलेट करते थे हमारे किससे, कॉर्डेट से। लेकिन बाद में कुछ साइंटिस्टों ने जब खोज किया तो उसको क्या गया, इसको एक अलग फाइलम दे दिया हेमिकॉर्डेट के नाम से। मतलब उसमें ज़्यादा करेक्टर नॉन कॉर्डेट के मिल रहे थे, इसलिए इसे नॉन कॉर्डेट ही समझा गया। ठीक है, इसके अंदर क्या होता था, ये रूडिमेंट्री स्ट्रक्चर टाइप के होते थे और इनमें कॉलर रीजन पाया जाता था। मतलब इनके जो ऐसे बॉडी इनकी होती थी लॉन्गिट्यूडनल टाइप की, ऐसे करके पूरा लॉन्ग इनका होता था ऐसा स्ट्रक्चर। इस तरह से ये जो कॉलर रीजन का उसे स्टोमोकॉर्ड कहते थे, और एक स्ट्रक्चर और पाया जाता था उसी तरह सिमिलर, उसे कहा जाता था नोटोकॉर्ड। ठीक है, अब हम चलते हैं। अब इसमें क्या होता था, इसके जो जीव होते थे वो क्या जैसे थे, वॉर्म लाइक थे, मरीन एनिमल थे। मरीन मतलब पानी में पाए जाने वाले एनिमल थे, और इसके अंदर जो ऑर्गन सिस्टम था वो बढ़िया अच्छे से ऑर्गेनाइज था। ये बाई इनकी जो शेप थी वो बाइलेटरल सिमेट्रिकल थी, ट्रिप्लोब्लास्टिक थे। ट्रिप्लोब्लास्टिक मतलब मेसोडर्म एक्टोडर्म सबसे बने हुए थे, सिलोमेट थे, सिलोमेट एनिमल थे। और साथ ही साथ अगर बात करें इनकी जो बॉडी है वो सिलेंड्रिकल फॉर्म में थी। सिलेंड्रिकल आप समझ रहे हैं, बेलनाकार। ठीक, और जो एंटीरियर पोर्शन था ना, मतलब आगे का जो भाग, ये होता था प्रोबोसिस, मतलब ये का, क्या करते थे, पंचर करने का काम करते थे किसी की भी स्किन में। और ये जो कॉलर वाला भाग था इसको कॉलर कहा जाता था, और फिर इसके बाद जो लॉन्ग भाग होते थे उसको ट्रंक कहा जाता था ऐसे। और इनमें जो सर्कुलर सिस्टम था वो था ओपन टाइप। सिंपल से दो चार पॉइंट थे, आपको जानना चाहिए था। इनमें जो रिस्पिरेशन होता था hemichordata में, इसमें क्या होता था, ये गिल्स के द्वारा होते थे, क्योंकि ये पानी में पाए जाते मरीन एनिमल थे तो गिल्स के द्वारा होंगे ऑब्वियसली, सही बात है। अब जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स थे वो किसके के द्वारा होते, प्रोबोसिस ग्लैंड पाई जाती उसके द्वारा इनका वेस्ट मटेरियल बाहर निकलता था। सेक्स सेपरेट होते थे, फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता था, मतलब बॉडी के बाहर होता था, और डेवलपमेंट इनडायरेक्टली होता था। ठीक है, इसके कुछ एग्जाम्पल है बेलेनोग्लोसस और सैकोग्लोसस। ठीक है, दो इसके एग्जाम्पल हैं। अब हमारा जो आज का टॉपिक है जिसके बाद जिसका नाम है phylum Chordata, इसके बारे में बात करने वाले। Chordata एक ऐसा समझ लो इतना मतलब जिसके अंदर हम आते हैं, एनिमल फाइ एनिमल फाइलम का सबसे विकसित फाइलम माना जाता है ये, क्योंकि इसमें बहुत अच्छे फीचर विकसित होते हैं बहुत अच्छे से। चलिए देखते हैं इनमें क्या होता है।
कुछ इनमें फंडामेंटल थे, कुछ ऐसे करेक्टर्स थे जिनकी वजह से इनको अलग कैटेगराइज किया गया। जैसे देखिए ये देखिए animal belonging to the phylum Chordata are fundamentally categorized by the presence of notochord. इनके अंदर नोटोकॉर्ड प्रेजेंट थी और डोर्सल होलो नर्व कॉर्ड पर प्रेजेंट थी, मतलब एक ऐसी शेप की बॉडी पाई जाती थी जिसके अंदर नर्व कॉर्ड और आपका होलो फेरेंजियल गिल स्लिट भी पाई जाती थी। ये होलो आपकी मान लो होलो नर्व कॉर्ड हो गई, इस तरह का स्ट्रक्चर इनमें पाया जाता था, इसलिए इनको अलग रखा। फेरेंजियल गिल स्लिट पाई जाती थी जो कि ऐसे काम करती थी सपोर्ट करने में गिल्स को। फिर क्या होता है, ये जो होते थे ये बायलेटरल सिमेट्रिकल होते थे, ट्रिप्लोब्लास्टिक मतलब तीनों लेयर से बने होते थे। कौन सी तीनों लेयर? अपना एक्टोडर्म, एंडोडर्म, मीजोडर्म से बने होते थे, सीलोमेट होते थे, ठीक है जी। और इनके जो ऑर्गेनाइ जो ऑर्गन्स थे वो वेल डेवलप्ड थे और सिस्टम काफ़ी ही इनका एकदम अच्छे से काम करता था। दे पोजेस, क्योंकि आप जानते हो इनके जो पो, जो पोस्ट मतलब एनल पाथ में क्या होता था, टेल जो थी वो एकदम समझ लो एक तरह से डिग्रेड होती गई धीरे धीरे, ठीक है। अब इनमें क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम पाया गया। क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम मतलब इनमें जो क्या नाम है ब्लड सर्कुलेशन होगा, यानी रक्त का बहाव जो होगा वो बंद होगा। बंद मतलब, बंद का मतलब ये कि नलियाओं द्वारा होगा, नलिकाओं द्वारा होगा, जिसके अंदर नलिकाओं का मतलब आपके वेन्स आर्टरी के द्वारा इनका ब्लड का सर्कुलेशन होता था, ठीक है। और phylum Chordata जिसको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया फिर से सब फाइलम में, सब फाइलम में डिवाइड, पहला सब फाइलम था यूरोकॉर्डेटा, जिसे हम क्या कहते हैं टूनिकेटा भी कहते थे, दूसरा था सिफेलोकॉर्डेटा, तीसरा था वर्टिब्रेटा। अब चलते हैं सबसे पहले अपने यूरोकॉर्डेटा पे। जो सब फाइलम यूरोकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा था वो क्या था बच्चों, उसे उन्हें कहा जाता था प्रोटोकॉर्डेटा। प्रोटोकॉर्डेटा का मतलब कॉर्डेट से एक इनिशियल स्टेट मान लो, स्टेज मान लो आप, जिन्हें हम कहते थे प्रोटोकॉर्डेटा, ठीक है। ये क्या होते थे, एक्सक्लूसिव मरीन होते थे, पानी में रहते थे। और साथ ही साथ जो यूरोकॉर्डेटा बच्चों उसमें नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होती थी और लार्वल स्टेज में टेल भी प्रेजेंट होती थी, ठीक है। अब और सिफेलोस्टेटा में क्या होती थी, ये जो ये बड़े हो जाते थे किसमें फैले होते थे, हेड टेल रीजन इनमें अच्छे से प्रेजेंट होता था। एग्जाम्पल यूरोकॉर्डेटा का है आपका एसिडिया, सेल्पा, डोलियम, ये सब इसके एग्जाम्पल है। और इस सिफेलोकॉर्डेटा में क्या है, ब्रैंकियोस्टोमेटा जिसे कहते हैं एम्फिऑक्सस, आप लोग जानते हैं, लेंसलेट भी नहीं बोला जाता है। तो सिफेलोकॉर्डेटा के एग्जाम्पल ये हैं। अब क्या है, the member of sub phylum vertebrate possess notochord during the embryo period. Embryonic period में जो सब फाइलम मतलब एम्ब्रियोनिक पीरियड में जो नोटोकॉर्ड प्रेजेंट करते मतलब उनके साथ पास जो होती थी उन्हें क्या कहा गया, वर्टिब्रेट, वर्टिब्रेटा कहा गया, ठीक है। अब क्या होता था इनमें, और the notochord is replaced by the cartilage और बोनी वर्टिब्रल कॉलम। मतलब जो नोटोकॉर्ड पाई जाती थी ना बच्चों इनके अंदर, वही बाद में जाके क्या बनी, एक बोनी वर्टिब्रल कॉलम बनी किसके अंदर, एडल्ट्स के अंदर, ठीक है। कब पाई जा रही थी ये, एम्ब्रियोनिक पीरियड के अंदर पाई जा रही थी, बाद में यही आके क्या बनाती है, वर्टिब्रल कॉलम बनाती है, ठीक है।
अब ये होता है तो all vertebrate are chordate but all chordate not a vertebrate, ये आपको ध्यान से समझना चाहिए। जो सभी वर्टिब्रेट हैं वो कॉर्डेट्स हैं, लेकिन सभी कॉर्डेट्स वर्टिब्रेट नहीं हो सकते। अभी जल्दी देखते हैं क्यों नहीं हो सकते, क्योंकि इनमें क्या होता है, कॉर्डेट के जो करेक्टर्स हैं ना, वर्टिब्रेट के अंदर क्या होता है, vertebrate have a ventral muscular heart to win three और फोर चैम्बर। इनके अंदर क्या होता है, मस्कुलर हार्ट होता है, टू थ्री फोर चैम्बर, ठीक है। किसके अंदर, वर्टिब्रेट के अंदर। किडनी होती है एक्सक्रीशन के लिए, ऑस्मोरेगुलेशन प्रोसेस होती है, अपेंडिजेज मतलब हाथ पैर इनके पेयर्ड में होते हैं, ठीक है। फिन्स पाए जाते हैं, लिम्स पाए जाते हैं, ऐसे कई सारी चीज़ें पाई जाती हैं जिनको अलग करते हैं। तो पहली क्लास हम बात कर लें अगर, जो कि फाइसिस की क्लासें हैं। फाइसिस की क्लासें ये हैं, ये बेसिकली जो हमारा ये वर्टिब्रेट है इसको हमने दो भागों में बांट दिया, जिसको पहला भाग था एग्नेथा। एग्नेथा के अंदर वो आते थे साइक्लोस्टोमेटा, जो कि हमारे सामने दिख रहा है क्लास साइक्लोस्टोमेटा। इनमें क्या होता था, इनमें जो, जो मतलब जो जबड़े जो हैं वो अब्सेंट होते थे, ठीक है, मतलब कमी हो या होते ही नहीं थे या तो अब्सेंट होते थे, ठीक। और दूसरा जो हमने बांटा उससे बांटा नैथोस्टोमेटा में, उसमें क्या होता था, जबड़े होते थे। फिर उनको हम अभी सब क्लास में डिवाइड करेंगे। जो साइक्लोस्टोमेटा है ये पार्ट है हमारा एग्नेथा का। एग्नेथा का मतलब जिनमें हमारे जो की कमी है, ठीक है, जो मतलब जबड़े की कमी है। अब क्या है, इसके अंदर जो भी मेंबर पाए जाते थे वो कैसे होते थे, एक्टोपैरासाइट होते थे। और किस पे, सम फिश, मतलब कुछ फिश होती थी उनके के सहारे ये चिपक कर चलते थे, मतलब उनके ऊपर अपना जीवन यापन करते हैं ये, ठीक है। They have a elongated body bearing six to fifteen pairs gill slits for respiration, मतलब कितना इनकी बॉडी एलोंगेटेड होती है और जो कि छः से लेकर पंद्रह पेयर तक गिल स्लिट्स इनके अंदर पाई जाती है। किसके लिए, रेस्पिरेशन के लिए, ठीक है। गिल्स से इनका रेस्पिरेशन होता है, आपको प्रजा पता होना चाहिए। अब ये क्या है जो इनका Cyclostomata have a sucking and circular mouth without jaw, क्योंकि इनका सर्कुलर माउथ है, क्योंकि एक्टोपैरासाइट है कि ऐसा माउथ होगा तभी तो ये चिपकेंगे किसी से, इसलिए इनके अंदर पास विदाउट जॉ माउथ पाया जाता है, ठीक है। अब जो उनकी बॉडी है उनमें स्केल और पेयर्ड फिन पाई जाती है, ठीक है। Cranium and vertebral column are cartilaginous, मतलब बोन टाइप का एक स्ट्रक्चर होता है जो कि बोन से पहले स्टेज का होता है, उसे कार्टिलेज कहा जाता है, ठीक है। बेसिकली होता वो भी कनेक्टिव टिश्यू है। अब बात करें तो सर्कुलेशन इनमें क्लोज टाइप का होता है, ये जो कि कॉर्डेट का स्ट्रक्चर मतलब फीचर है, क्लोज टाइप का सर्कुलेशन होगा। साइक्लोस्टोमेटा मरीन होते हैं और ये अपना जो माइग्रेट हैं वो कैसे फ्रेश वाटर में ही अपना रहन सहन करते हैं, ठीक है। अब इनके जो लार्वल स्टेज है उनमें मेटा मेटा मेटामॉर्फोसिस प्रोसेस होती है जो कि बाद में आ, समुद्र के अंदर होती है, ठीक है। अब एग्जाम्पल इसका क्या है, पेट्रोमाइजोन है, मैगजीन है, ये क्या है इनके एग्जाम्पल हैं। अब बात करें अपने नाइट्रोस्टोमेटा की, जिनके अंदर जबड़े पाए जा रहे हैं, तो उनमें दो क्लासेस हमने दो सब फाइलम बांटे। पहला था फाइसिस जिनके अंदर फिश आती थी, और दूसरा टेट्रापोड जिनके अंदर टेट्रा मतलब चार, पोड्स मतलब पैर, जिनके अंदर चार पैर पाए जाते थे। ऐसी चीज़ें उनमें पाई गई किसमें अंदर, टेट्रापोड्स के अंदर। पहले हम फाइसिस की बात करेंगे, मतलब मछलियों की बात कर लेते हैं। तो सेकंड क्लास है हमारी कॉन्ड्रिक्थिस, उसके अंदर हमारी मछलियाँ आती हैं जो कि कैसी होती हैं, they are marine animal and streamline body have cartilage exo endoskeleton. मतलब इनके अंदर जो स्केलेटन पाया जाता था वो किससे बना होता था, कार्टिलेजिनस का बना होता था, ठीक है। आपको सिंपल सा समझना है, कार्टिलेजिनस का बना होता था। इनका जो माउथ है वो वेंट्रली लोकेटेड होता था और नोटोकॉर्ड जो है वो पूरे लाइफ प्रेजेंट होते थे, ठीक है। Gill slit are separated and without operculum, मतलब ऑपरकुलम इस टाइप का स्ट्रक्चर होता है, मतलब गिल्स जहाँ पाई जाती है उसके ऊपर एक कैप का काम करता है। मान लीजिए ये मछली है, ठीक है, यहाँ पे इनका गिल्स पाई जाती हैं और यहीं पे सेम इसके कवर ऊपर कवर पाई जाती है, जिसको कहा जाता है ऑपरकुलम, ठीक है। ऑपरकुलम पाया जाता है तो ऑपरकुलम इसको कवर करने का काम करता है, किसको, गिल्स, गिल्स को, ठीक है। गिल्स कवर के हाथ, इसको ऑपरकुलम को हम गिल्स कवर भी कहते हैं, देख लीजिए सामने लिखा हुआ है। द स्किन इज जो स्किन होती है इसकी टफ होती है और क्या कहते हैं माइन्यूट से इसमें क्या होता है प्लेकॉइड स्केल्स पाई जाती हैं। मतलब स्केल्स आप देखते होंगे मछलियों के अंदर ऐसे ऐसे करके स्ट्रक्चर पाए जाते हैं, ऐसे ऐसे आपने देखा हो मछली कभी तो ऐसे ऐसे, तो वो किसके बने होते हैं, प्लेकॉइड स्केल्स के बने होते हैं, ठीक है। उससे क्या करते हैं ये अपना प्रोडक्शन करती हैं। इनके अंदर जॉज पावरफुल होते हैं। दीज एनिमल आज प्रेडेसिस ड्यू टू एब्सेंस और एयर ब्लैडर, क्योंकि ये अपना रेस्पिरेशन किससे कर रहे हैं, गिल्स से कर रहे हैं, ठीक है। और ये अच्छे से स्विम कर सकती हैं, मतलब तैर सकती हैं। इनका जो हार्ट है वो होता है टू चैम्बर, ऑरिकल और वन वेंट्रिकल पाया जाता है। आप जानते हैं हार्ट के चार चैम्बर होते हैं, जो कि जिसको हम बोलते हैं ऑरिकल बोलते हैं, वेंट्रिकल बोलते हैं, ठीक है। अब इसमें कुछ होते हैं, कुछ होती हैं जो इलेक्ट्रिक ऑर्गन होते हैं। इलेक्ट्रिक ऑर्गन का मतलब आपने ये देखा होगा, क्या नाम है, टॉर्पीडो। टॉर्पीडो जो मछली होती है वो होती है इलेक्ट्रिक मछली, जो क्या करती है कि आपको करंट मार देगी। इसको क्या कहा जाता है, इलेक्ट्रिक मीन कहा जाता है हिंदी में, और टॉर्पीडो इसका नाम है। जो क्या करते हैं, इलेक्ट्रिक ऑर्गन इसके अंदर पाए जाते हैं, ठीक है, स्पेसिफिक। और ये क्या होते हैं, कुछ होती हैं पॉइजनस होती हैं, मतलब पॉइजन स्टिंग पाए जाते हैं। स्टिंग मतलब आ, एक तरह से कह लो आप, एक टाइप का स्ट्रक्चर होता है जिसको अगर ये टच करा दें, यानी जिसके ऊपर ये मार दें तो उसको अंदर वो जहर फैलने लगता है, ठीक है। वो इसका एग्जाम्पल है टायरिगोन। <clears throat> अब बात करें दे आर कोल्ड ब्लडेड, मतलब कोल्ड ब्लडेड का मतलब ठंडे खून की होती है, पानी के अंदर रह रही है, सीधी सी बात है। बॉडी टेम्परेचर की जो टेम्परेचर रेगुलेट करने की कैपेसिटी होती है वो उनमें कमी होती है। सेक्स में सेपरेट होता है, मतलब मेल फीमेल अलग अलग होंगी। जो मेल्स होंगे उनमें अंदर पेल्विक फिन्स होंगे, क्लैस्पर होंगे, ठीक है, ये आपको प्रेजेंट पता होना चाहिए। अब इनमें क्या होता है, ये इनका जो फर्टिलाइजेशन है वो होता है वो होता है इंटरनल, मतलब बॉडी के अंदर होता है। Many of them are viviparous, मतलब कुछ होती हैं जो बच्चों को सीधा जन्म देती हैं और कुछ होती हैं जो अंडे सीधा देती हैं, ठीक है। तो इसके कुछ एग्जाम्पल है स्कॉलियो स्कॉलिडॉन जिसको हम डॉग फिश कहते हैं, प्रिस्टिस जिसका सॉ फिश जिसे, ठीक है, आरा मछली से कहा जाता है हिंदी में, और कुछ होते हैं टायरिगॉन स्टिंगरे कहा जाता है, टॉर्पीडो इसका एग्जाम्पल है, ये आप लोग को बता चुका हूँ मैं। अब आते हैं अगली क्लास जिसका नाम है ऑस्टिक्स, इसका नाम है ऑस्टिक्सिस। उसकी बात करें तो उसमें होता है कि it is includes both marine and fresh water fish, मतलब इसके अंदर होता है कि मरीन भी पाई जाएंगे, मरीन मतलब थोड़ा सा मरीन वाटर होगा और थोड़ा सा फ्रेश वाटर में भी ये बोनी फिश पाई जाती हैं, ठीक है। ये बोनी फिश होती है मतलब इनमें जो कार्टिलेजिनस का एक्सोस्केलेटन पाया जाता था वो नहीं पाया जाता, इसमें बोन का पाया जाता है, ठीक है। अब इनमें होता है माउथ इनका टर्मिनल होता है, सीधी सी बात है, mostly terminal. They have four pair gills, चार पेयर गिल्स पाए जाते हैं, कवर होते हैं ऑपरकुलम से, ठीक है। अब स्किन इनकी कवर्ड होती है किससे, साइक्लोइड और टेनॉइड स्केल से। साथ ही साथ एयर ब्लैडर प्रेजेंट होते हैं इनमें, जो कि क्या करते हैं, बॉयंसी रेगुलेट करते हैं। और साथ ही साथ हार्ट जो है दो चैम्बर होता है, वन ऑरिकल और वन वेंट्रिकल। ये कोल्ड ब्लडेड होंगे, सीधी सी बात पानी में पाए जाने। सेक्स इनमें सेपरेट होता है, मतलब मेल फीमेल अलग होंगे, और जो इनका फर्टिलाइजेशन होता है वो एक्सटर्नल होता है, मतलब शरीर के बाहर होगा, ठीक है। अब दे आर मोस्टली ओविपेरस, मतलब ज़्यादातर ये अंडे देते हैं और डेवलपमेंट इनका होता है डायरेक्ट, ठीक है। अब कुछ एग्जांपल हैं मरीन के, कुछ एग्जांपल देखिए, एक्सोसिटस और हिप्पोकैम्पस, जिसे हम क्या कहते हैं सी हॉर्स, समुद्री घोड़ा, किसके अंदर पाया जाता है, मरीन एनिमल है। और फ्रेश में हमारा लेबियो रोहू, जिसको बहुत ज़्यादा खाया जाता है हमारे यहाँ, कैटला हो गया और क्लैरिस हो गया, ठीक है। अब चलते हैं अगली क्लास। अगली क्लास है हमारी एम्फीबिया। एम्फीबिया का मतलब ऐसे जीव जो कि पानी में भी पाए जा रहे हैं और, और अपना उस पर भी पाए जा रहे हैं, क्या नाम है, टेरेस्ट्रियल में भी, ठीक है। तो इस तरह के जीव किस में आते हैं, एम्फीबिया के अंदर आते हैं। एम्फी मतलब डुअल और बायोस मतलब लाइफ, दो, दो जगह जिनका लाइफ संभव है वो पाए जाते हैं एम्फीबिया के अंदर। देखिए live in aquatic as well as terrestrial habitat, ठीक है। टेरेस्ट्रियल हैबिटेट में पाए जाते हैं, इनके अंदर दो पेयर लिम्स पाए जाते हैं, ठीक है। सिंपल सा चीज़ आपको समझ में आ रहा है। बॉडी इनकी डिवाइड होती है हेड ट्रंक और टेल में, टेल भी इनमें अधिकतर प्रेजेंट होती है, ठीक है, आपको जानना चाहिए ये। कुछ एम्फीबिया जो हैं उनकी जो स्किन होती है वो मॉइस्ट होती है क्योंकि उनमें स्केल नहीं पाई जाती है, और आई जो होती हैं आईलिड्स होती हैं इनके ऊपर, और कान के ऊपर टिम्पैनम प्रेजेंट होता है जो कि एक तरह से सुनने का काम करता है, ठीक है। एलिमेंट्री कैनाल बढ़िया डेवलप होगी, यूरिनरी मतलब ब्लैडर डेवलप होगा, यूरिनरी एक्सक्रीशन में का हेल्प करता है, रिप्रोडक्टिव ट्रैक बहुत अच्छे से डेवलप होंगे, ठीक है जी।
अब क्या है इनमें कुछ जो अपना reproductive tract open into the common chamber called cloaca कहा जाता है किसको, जो रिप्रोडक्टिव ट्रैक होता है इनमें खुलता है, ठीक है, जो कि कहाँ खुलता है, एक्सटीरियर खुलता है अपने, मतलब बाहर की साइड खुलता है। अब इसमें रेस्पिरेशन की बात करें तो रेस्पिरेशन होता है इनमें गिल्स के द्वारा, लंग्स के द्वारा और स्किन के द्वारा, तीन जगह तीन तरह से इनमें रेस्पिरेशन होता है, ठीक है। अब इनका हार्ट जो होता है वो थ्री चैम्बर्ड होता है, टू ऑरिकल पाए जाएंगे और वन वेंट्रिकल पाया जाता है, ठीक। They are cold blooded, पानी के अंदर पाए जा रहे हैं, कोल्ड ब्लडेड होंगे। सेक्स आर सेपरेट, मतलब मेल फीमेल अलग होंगे, ठीक है। फर्टिलाइजेशन इनमें एक्सटर्नल होता है, बॉडी के बाहर होगा। दे आर ओविपेरस, मतलब अंडे देने वाले हैं, और साथ ही साथ में जो डेवलपमेंट होता है वो होता है इनका इनडायरेक्ट। अब इनके कुछ एग्जाम्पल देखो, बुफो जिसे हम टोड कहते हैं, राना टिग्रीना जो कि फ्रॉग आप जानते हैं, हाइला जो ट्री फ्रॉग कहा जाता है, सैलामेंडर और सैलामेंडर पाया जाता है, और ये है लिम्बलेस एम्फीबिया पाए जाते हैं इसके अंदर, ठीक है। अब हमारी अगली क्लास है रेप्टाइल्स। रेप्टाइल्स का मतलब ये ऐसे जो क्रीपिंग करें और क्रॉलिंग करें, इस तरह के जो जीव चलते हैं, मतलब इनको बेसिकली जो इनके चलने के आधार पे इनको अलग किया गया, क्योंकि ये क्या करते हैं, क्रीपिंग करते हैं और क्लोर-, क्लोरिंग, क्रॉलिंग करते हैं, ठीक है, आपको क्लियर होगा। They are mostly terrestrial animal, ठीक है, टेरेस्ट्रियल होते हैं बेसिकली ये। और क्या होते हैं, इनकी बॉडी जो है वो एकदम ड्राई होती है और इनमें कॉर्निफाइड स्किन होती है, एपिडर्मल स्केल्स पाए जाते हैं, स्क्यूट्स पाए जाते हैं, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। ये डोंट हैव एक्सटर्नल एयर, मतलब इनके पास बाहरी कोई कान नहीं होते, क्योंकि इनमें टिम्पैनम प्रेजेंट होता है, उसी से ये सुनने उनने का काम करते हैं, ठीक है। लिम्स प्रेजेंट होंगे इनके अंदर जो कि टू पेयर्स होंगे, अगर प्रेजेंट होंगे तो इनमें टू पेयर्स होंगे, ठीक है। हार्ट थ्री चैम्बर होंगे but four chambered in crocodile, मतलब क्रोकोडाइल के अंदर चार चैम्बर होंगे और बाकी यहाँ सब में थ्री चैम्बर्ड होंगे, ठीक है। Snake and lizard shed their scales as a skin cast, मतलब इनके अंदर स्केल्स पाए जाते हैं किनके अंदर, अपने स्नेक्स के अंदर, लिजार्ड्स के अंदर। Sex are separate, sex separate होंगे, फर्टिलाइजेशन इंटरनल है इनमें। दे आर ओविपेरस, बच्चे मतलब अंडे देते हैं और डेवलपमेंट इनमें डायरेक्ट होता है, ठीक है। चलिए देखते हैं, मतलब कोई मेटामॉर्फोसिस स्टेज नहीं पाई जाती। इसके एग्जाम्पल है अपना एक्सिलॉन जिसे टर्टल बोलते हैं, कैमलियन जिसे हम क्या कहते हैं, आपने देखा हो उसको, ट्री लिजार्ड भी बोला जाता है, क्रोकोडाइलस, क्रोकोडाइल, ठीक है, एलिगेटर्स आपको पता ही है, पॉइजनस स्कैन हो गए जैसे नाजा नाजा, कोबरा आपका, ठीक है, बंगैरस, बंगैरस जिसे करेट कहते हैं, वाइपर है, वाइपेरा मतलब वाइपर, ये जो आपके अंदर स्नैक्स पाए जाते हैं किसके अंदर पाए जा रहे हैं, रेप्टाइल्स के अंदर पाए जा रहे हैं। अगली हमारी क्लास है जिसको कहते हैं हम एव्स। एव्स मतलब हवा में उड़ने वाले जो जानवर हैं वो किसके अंदर पाए जा रहे हैं, एव्स, लेकिन कुछ होते हैं जो हवा में नहीं उड़ पाते। चलिए देखते हैं। The characteristic features of Aves, मतलब एव्स जिसके अंदर बर्ड्स आते हैं, are presence of feather. Feather मतलब इनके अंदर पंख प्रेजेंट होते हैं और ये उड़ सकते हैं, ठीक है।
उड़ सकते हैं, लेकिन जो फ्लाइटलेस होते हैं उन्हें वो भी इसी के अंदर आते हैं। किसके अंदर? एप्स के अंदर कुछ होते हैं, एक्सपेक्ट लिख रखा है इन्होंने, तो एक्सेप्ट फ्लाइटलेस बर्ड जैसे हमारा ऑस्ट्रिच, ठीक है। इनके अंदर बीक प्रेजेंट होती है, मतलब चोच पाई जाती है, ठीक है। और जो फोर लिम्ब होता है वो पंख में डिवाइड होता है, वो पंख में मतलब मॉडिफाई होता है, आपको पता होना चाहिए। जो हमारा फोर लिम्ब है मतलब आगे वाले हाथ होते हैं उनके किसमें होते हैं, ये पंखों में डिवाइड होते हैं। अब ये जो हैंड लिम्ब इनके होते हैं जनरली इनमें स्केल्स पाए जाते हैं, क्यों? वॉकिंग के लिए, स्विमिंग के लिए और क्लैस्पिंग के लिए। और जो मतलब किस लिए पर क्लैस्पिंग क्यों? क्योंकि इनको ट्री पे बैठना होता है, पेड़ों पे बैठना होता है, तो उस पर बैठने के लिए इनके ऊपर ये मॉडिफाई स्किल्स पाई जाती हैं हैंड लिम्ब में, ठीक है। अब स्किन कैसे होती है इनकी? ड्राई होती है क्योंकि इनके अंदर ऑयली ग्लैंड प्रेजेंट होती हैं, आपको ये प्रेजेंट होनी चाहिए जो ओरिजिनली इनके ऊपर जो ऑयल है उसका सिक्रेशन करती हैं, ठीक है। एंडोस्केलेटन जो कि फुल्ली ऑसिफाइड होती हैं, मतलब बोनी फिश होंगे, मतलब बोनी होंगे, बोन टाइप का इनका स्ट्रक्चर होता है। इनके अंदर बहुत हल्की बोन होती हैं, होलो टाइप की बोन होती हैं, जिसके कारण ये उड़ सकते हैं। उस बोन को क्या कहा जाता है? न्यूमेटिक बोन, क्या कहा जाता है? न्यूमेटिक बोन, ठीक है। अब जो डाइजेस्टिव ट्रैक है इनमें ये अच्छे से डेवलप होता है, एडिशनल चैम्बर होते हैं, क्योंकि इनके अंदर एडिशनल चैम्बर होते हैं क्योंकि ये क्या करते हैं, इनके अंदर एक क्रॉप टाइप का स्ट्रक्चर पाया जाता है जो मैकेनिज्म क्या करता है, गिजार्ड का, बेसिकली दाने पचाने के लिए इनके अंदर अलग से एक ऑर्गन्स पाए जाते हैं, ठीक है। Heart is completely four chambered, four chamber होंगे, ठीक है। वार्म ब्लडेड एनिमल है, मतलब गर्म खून के आदमी है, मतलब पक्षी हैं ये। They are able to maintain constant body temperature, मतलब इनको कहीं इधर उधर उड़ रहे हैं तो टेम्परेचर ये अपने आप से मेंटेन कर लेते हैं। रेस्पिरेशन इनमें लंग्स के द्वारा होता है, एयर सैक प्रेजेंट होते हैं जो कि लंग्स लंग्स के सप्लीमेंट ऑर्गन है एक तरह से। और सेक्स इनमें सेपरेट होता है, फर्टिलाइजेशन इंटरनल है इसका, ओविपेरस होता है मतलब अंडे देते हैं और डेवलपमेंट में डायरेक्ट होता है। एग्जाम्पल इसके कॉर्वस जिसे हम क्रो कहते हैं, कोलंबा, कोलंबा जिसे पीजन कहते हैं, और सिटिकुला जिसे हम पैरेट बोलते हैं। कई सारे एग्जाम्पल हैं इसके, पैवो, ठीक है, ये सारे एग्जाम्पल इसके हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड। लास्ट जो कि जिसमें हम आते हैं जिसे कहते हैं हम क्लास मैमेलिया। इनके अंदर सबसे अच्छा फीचर्स है इनका, इनके अंदर मैमल ग्लैंड पाई जाती हैं जो क्या करती हैं, मिल्क सिक्रीशन मतलब मिल्क प्रोड्यूस का प्रोडक्शन का काम करती हैं। They are found in variety of habitats, कहाँ? पोलर आइस कैप में पाए जाते हैं, डेजर्ट में पाए जाते हैं, माउंटेन पाए जाते हैं, फॉरेस्ट, ग्रासलैंड, डार्क केव, यहाँ सब जगह ये पाए जाते हैं, ठीक है। उसके बाद इनके कुछ कुछ जो कुछ होते हैं वो कि फ्लाई के लिए अडेप्टिव कर लेते हैं अपने आप को, और साथ ही साथ ये पानी में भी रहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप घबराइए मत कि इनका स्पेशल सिर्फ टेरेस्ट्रियल पे ही रहेंगे, ये पानी में भी रह लेते हैं।
The most of unique mammalian characteristic the presence of milk producing gland. Mammary gland मैंने बताया शुरू में कि मैमरी ग्लैंड प्रेजेंट होती है, जिसके कारण क्या है ये अलग पाए जाते हैं और इससे मैमरी ग्लैंड से क्या करते हैं, ये अपने यंग को नरिश करते हैं, मतलब पोषण उनको देते हैं। They have two pairs limbs, मतलब दो पेयर लिम्स पाए जाते हैं। किसके लिए पाए जाते हैं? वॉकिंग के लिए, रनिंग के लिए, अडेप्ट क्लिम्बिंग के लिए, बोरोइंग के लिए, स्विमिंग, फ्लाइंग, इन सब मेथड के लिए क्या पाए जाते हैं, इनके पास टू पेयर लिम्स पाए जाते हैं, ठीक है। The skin of mammals is unique unique in possessing hair, मतलब इनके ऊपर शरीर में हेयर पाए जाते हैं, एक्सटर्नल लेयर में पिने पर पाए जाते हैं, जैसे हमारे देखते हो आप बाहर से एयर ड्रम्स पाए जा रहे हैं बाहर। डिफरेंट टाइप ऑफ टीथ पाए जा रहे हैं, इनमें जॉज अच्छे से प्रेजेंट हो रही है, ठीक है। हार्ट इनका फोर चैम्बर होता है। ये होते हैं होमियोथर्मस, मतलब वार्म ब्लडेड एनिमल होते हैं। साथ ही साथ रेस्पिरेशन इनमें लंग्स के द्वारा होता है, ठीक। सेक्स इनमें होता है सेपरेटेड, फर्टिलाइजेशन होता है इनमें इंटरनल, क्योंकि बॉडी के अंदर ही इनका फर्टिलाइजेशन होगा, बच्चे बनेंगे बॉडी के अंदर ही। और साथ ही साथ आपको पता होना चाहिए दे आर विविपेरस, मतलब बच्चों को जन्म देते हैं सीधा, अंडे ना देकर सीधा ये बच्चों को जन्म देते हैं। विदा कुछ होते हैं इनमें जो सीधा अंडे भी देते हैं, लेकिन डेवलपमेंट क्या होता है इनमें डायरेक्ट ही होते हैं, ठीक है। अब ओविपेरस जो है हमारे, कुछ जो अंडे देते हैं वो कैसे होते हैं देख लीजिए। जैसे कि प्लेटिपस हो गया हमारा, ठीक है, वो क्या कहता है अंडे देता है। जो हमारा टेरोपस हो गया, फ्लाइंग फॉक्स, वो भी हमारा क्या है, वो जो टेरेपस होता है वो क्या कहता है सीधा बच्चों को जन्म देता है, ठीक है। टेरेपस फ्लाइंग फॉक्स जिसे कहते हैं, जैसे चमगादड़, उसी तरह का स्ट्रक्चर है। और कई सारे बड़ी प्रजाति जैसे कैमेलस, कैमल पाई जाती है, मकाका मंकी पाया जाता है, रैटस रैटस चूहे पाए जा रहे हैं, कैनिस कैनिस मतलब डॉग पाए जा रहे हैं। ये सब चीज़ें क्या हैं, ये क्या करते हैं सीधे बच्चों को जन्म देते हैं। तो ये था हमारा आज का कॉर्डेट ख़त्म हो गया। आई होप कल से हम फिजियोलॉजी स्टार्ट करने जा रहे हैं। अब हम फिजियोलॉजी पढ़ेंगे मज़े में। तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और अगर इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक ज़रूर करें वीडियो को और सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएं। मिलेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।